Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Wifi Google Gyan. और यहाँ पर दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने देखा होगा, हमने जो आज का DRDO का एग्ज़ाम था, आज का जो एग्ज़ाम था वो फिटर और इलेक्ट्रीशियन के काफ़ी जो है कैंडिडेट थे। और जैसा कि हमने आपको Analysis करवाया था, तो यहाँ पर जो है हमारे पास काफ़ी कैंडिडेट हैं जो कि fitter trade से रिलेटेड हैं। और यहाँ पर जो है अच्छे तरीके से हम Analysis करेंगे, जो कि इन लोगों को क्वेश्चन अच्छे तरीके से पता है, टेक के भी और नॉन टेक के भी। तो आप लोग ये वीडियो देखिएगा। और यहाँ पर मैं सभी लोगों का जो है सबसे पहले यहाँ पर परिचय करा देता हूँ, फिर उसके बाद जो है हम डिस्कशन कंटिन्यू करेंगे और बहुत टाइमिंग नहीं लेंगे, बहुत शॉर्ट में करेंगे हम चीज़ों को, तो आप लोग बस देखते चलिएगा। हाँ जी, आप बताएं, आप नाम क्या है आपका?
जी सर, मेरा नाम अजीत यादव है।
हाँ जी, और आपका ट्रेड क्या है?
मेरा ट्रेड फिटर है।
फिटर है। हाँ जी, आप बताएं।
मेरा नाम रोहित कुमार है, मेरा ट्रेड फिटर है।
हाँ जी।
मेरा नाम कुंदन कुमार है, मेरा ट्रेड फिटर है।
हाँ जी, हाँ जी।
हाँ सर, मेरा नाम शुभम यादव है, मेरा ट्रेड फिटर है।
हाँ, तो अब जो है हम लोग अपना डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। बाकी ये मौर्या जी हैं जो कि हमारे साथ में पूरा बिल्कुल लगे हुए हैं और आज का जो Analysis था वो इनका बहुत बड़ा मतलब योगदान था। तो बाकी अब जो है हम लोग हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना जो है डिस्कशन। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि जो नॉन टेक का जो मतलब पेपर आया था, ओवरऑल जो है उसका क्या मतलब रेशियो था, बहुत ज़्यादा टफ था या फिर मतलब नॉर्मल था, बताएं आप लोग।
मीडियम था, मीडियम था, ना ज़्यादा नॉर्मल था ना ज़्यादा टफ था, मीडियम था।
मीडियम था। हाँ जी, बोलें।
जी, पेपर ठीक ठाक था।
तो आप लोग को क्वेश्चन यदि याद है तो आप लोग बताएं, मतलब जितना भी क्वेश्चन आप लोग को आ रहा है वो आप लोग बताएं।
जी।
हाँ, क्वेश्चन जैसे कोई याद हो तो बताएं, नॉन टेक का ही मतलब।
क्वेश्चन नॉन टेक का, नॉन टेक का एक परसेंटेज से क्वेश्चन था, कार्य समय से था, परसेंटेज से था, कार्य समय से था, चाल दूरी से था, ये सब था।
हाँ, नॉन टेक का। हाँ, मैथ में ठीक है, बिल्कुल ठीक है।
और उस कंपाउंड इंटरेस्ट भी आया था, हाँ उससे भी कुछ क्वेश्चन आए थे।
कंपाउंड इंटरेस्ट ठीक है। हम्म,
कुछ मिला जुला के नॉर्मल क्वेश्चन था, जो कुछ था, ज़्यादा टफ नहीं था।
अच्छा, हम्म, और औसत वगैरह से कोई क्वेश्चन थे?
हम्म। एवरेज से, हाँ
अच्छा, ठीक है। और रीजनिंग में, और रीजनिंग में अगर जो देखा जाए तो वेन डायग्राम से कोई क्वेश्चन?
रेशियो से भी था, रेशियो से था, रेशियो से था। रीजनिंग में वेन डायग्राम से था, सिटिंग अरेंजमेंट था, सिटिंग अरेंजमेंट था, ब्लड रिलेशन था, कोडिंग डिकोडिंग था, यही सब था क्वेश्चन।
हम्म। अच्छा, और बिल्कुल ठीक है, ब्लड रिलेशन था, कोडिंग डिकोडिंग, हाँ जी।
रीजनिंग से ज़्यादा ही नहीं थे।
और अगर जो इंग्लिश की देखी जाए तो फिर मतलब हाँ ठीक है, एक्टिव और पैसिव डायरेक्ट इनडायरेक्ट हो जाएगा।
इंग्लिश से एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस था, डायरेक्ट इनडायरेक्ट था, फिल इन द ब्लैंक आया था, फिल इन द ब्लैंक आ गया था।
हाँ जी, और
उसके बाद आपका ये और सर याद तो नहीं
हाँ जी, आप लोग बोलिए।
हाँ हाँ, आप लोग आप लोग बताइए।
आ रहा है।
नरेशन से था, एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस था, उसके बाद ग्रामेटिकल एरर था, सब स्पेलिंग टेस्ट था, यही
हाँ, नरेशन ठीक है। हाँ जी। हाँ। अच्छा।
हम्म हम्म।
सब क्वेश्चन थे इंग्लिश में।
डिक्शनरी अरेंजमेंट भी था।
डिक्शनरी से था क्या?
डिक्शनरी से नहीं था,
हम्म।
एंटोनिम्स सिनोनिम्स
सिनोनिम्स एंटोनिम्स।
साइनोनिम्स में था एक क्वेश्चन था, सिंपल क्वेश्चन था।
मतलब क्वेश्चन सिंपल था, बन सकता था। आपने कितने क्वेश्चन किए थे इंग्लिश से?
इंग्लिश से दस लमसम क्वेश्चन थे। एक क्वेश्चन था उसमें जैसे हैंडसम का एंटोनिम्स बताना था, वो था, इसी सब टाइप के क्वेश्चन थे।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा, मतलब आठ क्वेश्चन व्यक्ति सही कर सकता है अगर पढ़ने वाला व्यक्ति है तो।
हाँ, कर सकता है आराम से।
अच्छा।
और रीजनिंग मैथ में कैसा आपका बना?
रीजनिंग में भी नॉर्मल क्वेश्चन था, जैसे छः का क्यू, सात का क्यू, नौ का क्यू दे दिया था, बीच में से आठ का क्यू गायब कर दिया था।
अच्छा अच्छा।
इसमें क्लॉक का क्वेश्चन था, यही सब टाइप के क्वेश्चन थे।
हम्म हम्म।
ओके।
अच्छा और
और कैलेंडर से भी था?
कैलेंडर से एक क्वेश्चन था।
क्या क्वेश्चन पूछा था उसमें?
कैलेंडर में क्वेश्चन था, अगर किसी की 1977 में अगर शादी हुई है किसी की, संडे के दिन अगर उसका शादी का सालगिरह है तो पंद्रह साल में उसके शादी के कितने सालगिरह फिर संडे के दिन ही आएंगे, ये
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा।
क्वेश्चन उसके थे।
क्वेश्चन थे।
जी।
क्वेश्चन उसके वो क्वेश्चन था कि 28 सितंबर 1977 में यदि किसी की शादी हुई है तो 15 साल के अंतर्गत कितने रविवार आएंगे।
अच्छा अच्छा।
उसके ऑप्शन थे आठ सात चार दो।
हम्म हम्म हम्म।
अच्छा।
तो इसके लिए आप लोग कैलेंडर क्वेश्चन अभी अगर रिवीजन कर सकते हैं तो कर लीजिए क्योंकि
और घड़ी घड़ी का क्वेश्चन था, घड़ी का क्वेश्चन में दर्पण प्रतिबिंब पूछा था तीन बज के तीस मिनट पे यदि किसी एक्यूरेट समय है तो प्रतिबिंब दर्पण प्रतिबिंब उसका कितना बनेगा।
हम्म,
और नॉन टेक में डब्ल्यू टी ओ की स्थापना कब हुई थी, वन सर
उन्नीस सौ पंचानवे में।
वन संरक्षण
उन्नीस हाँ।
वन संरक्षण अधिनियम
वन संरक्षण
हम्म हम्म।
कब पारित हुआ था,
अधिनियम।
कब था उसका आंसर क्या दिया था?
उसका उन्नीस सौ अस्सी।
अस्सी में ओके ओके।
अस्सी हो जाएगा, उन्नीस सौ अस्सी हो जाएगा।
और इसके बाद आपका था ये DRDO के अध्यक्ष कौन है,
कैमरा में आ रहे हैं?
वर्तमान अध्यक्ष थे।
वर्तमान अध्यक्ष समीर कामत।
समीर कामत। ओके।
और इसके बाद नॉन टेक के ठीक ठाक क्वेश्चन थे, जो इतिहास के क्वेश्चन तो दिखे नहीं।
ओवरऑल अगर जो देखा जाए तो बेसिक अगर जो कोई पढ़ा होगा तो हो जाएगा, है ना?
जी जी बेसिक नॉर्मली अगर नॉन टेक जितना चाहिए उतना ज़्यादा कठिन थे नहीं जितने के अनुमान हम लोग लगाए जा रहे थे, मतलब नॉर्मली थे।
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा। जी जी। मतलब नॉनटेक में लड़के तीस पच्चीस से तीस के बीच में अनुमान लाना ही है।
हाँ नॉर्मल अगर कोई लड़का थोड़ा बहुत अगर मेहनत किया होगा तो तीस प्लस तीस इकतीस ले लेगा आराम से, क्योंकि उसमें रीजनिंग के क्वेश्चन थे।
अच्छा अच्छा कर
रीजनिंग में क्वेश्चन था एक कि एक सौ इक्कीस का संबंध ग्यारह से तो एक चार सौ इकतालीस का संबंध किससे होगा,
हम्म। हाँ स्क्वायर
स्क्वायर
इस हाँ
बस किया है ग्यारह का स्क्वायर।
स्क्वायर वगैरह
स्क्वायर बेसिस से था। दूसरा था कि एक विषम चुनना था, विषम में था ए ई आई ओ यू में विषम चुनना था, तो इसमें
हम्म। अच्छा अच्छा अच्छा।
हाँ मतलब वो अभी और दे दिया।
कौन असंगत चुनना था।
हम्म हम्म।
और सिटिंग अरेंजमेंट से था कि अगर किसी व्यक्ति को दसवें स्थान पे है और नीचे से चालीसवां स्थान है तो उसका ओवरऑल मतलब पूरे बच्चों की
हम्म हम्म
हाँ मतलब क्रम व्यवस्था
संख्या, मतलब मतलब
अच्छा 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 मतलब
में किस तरीके
जैसे वर्तमान में नाम अगर ले लिया जाए किसी व्यक्ति का, अगर रोहित का स्थान ऊपर से दसवां है और नीचे से चालीसवां है तो उसका ओवरऑल मतलब पूरे बच्चों की संख्या कितनी होगी, रैंकिंग हो गया।
हम्म हम्म। हाँ हाँ हाँ। ओके ओके रैंकिंग रैंकिंग कहलाता है इसमें।
और एक चाल दूरी से समय था कि पी से एक ट्रेन साठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से यदि चल रही है तो दो घंटे बाद उसी पी स्थान से पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दूसरी ट्रेन उसे कितने किलोमीटर बाद ओवरटेक करेगी या कितने किलोमीटर बाद मिलेगी।
हाँ चाल और दूरी से।
हम्म हम्म हम्म।
चाल दूरी थे कार्य समय से था कि एक आदमी या दो लड़के किसी काम को पाँच दिन में करते हैं तो पांच आदमी सात लड़के उस काम को कितने दिन में कर लेंगे।
हम्म हम्म
चाल मतलब वर्क टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन था। और इसके बाद इंग्लिश में, इंग्लिश भी कुछ खास नहीं, नरेशन से एक था, एक्टिव वाइज पैसिव वाइज था, एक दो फिलिंग द ब्लैंक थे, एक दो रॉन्ग सेंटेंस चुनना था।
हम्म
अच्छा।
और एक एक क्वेश्चन मिला था जो मतलब सीक्वेंस बैठाना था, तोड़ तोड़ के दिया था, ए बी मतलब ए कुछ दिया था, बी कुछ दिया था, जैसे Ram is going to market तो राम इज दे दिया किसी में ए में तो टू मार्केट दे दिया बी में, और इस तरह करके उसे सीक्वेंस सेंटेंस एरर
हाँ सेंटेंस एरर में एरर टाइप में।
अच्छा।
एरर
अच्छा एक बात बताइए, अनसीन पैसेज से क्वेश्चन पूछा गया था या फिर नहीं?
अनसीन पैसेज का क्वेश्चन देखने को मिला नहीं।
पैसेज दे करके। अच्छा ऐसा क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं।
नहीं।
हम्म। अच्छा तो अब आपको कोई क्वेश्चन याद आ रहा है तो नॉन टेक में कोई ऐसा?
नॉन टेक में यही सब क्वेश्चन थे सर।
अच्छा ठीक है, फिर नॉन टेक के लिए इतना इनफ है।
अच्छा।
आप लोग अगर जो बेसिकली पढ़ के जाते हैं तो आप लोग को नॉन टेक में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाला है।
हाँ नॉन टेक नॉन टेक में हम यही कहेंगे कि लगभग क्वेश्चन DRDO और मतलब DRDO या इर्द गिर्द इसी के घूम रहे थे।
विटामिन से क्वेश्चन था।
हाँ विटामिन से एक क्वेश्चन था
विटामिन वगैरह।
हर हर एक शिफ्ट में विटामिन से आ रहा है।
आप विटामिन से एक क्वेश्चन था कि रेटिनॉल की किस विटामिन की कमी से होता है।
हाँ, हाँ। हुँ, हुँ।
अच्छा एक चीज़ आप लोग ये बताएं, जैसे करंट अफेयर्स जो आ रहे हैं, आप लोग को कहाँ से मतलब कैसा लगता है कि कितने अ,
जी करंट अफेयर में एक क्वेश्चन पूछा था कि 2022 में अभी जल्दी आर डी डब्ल्यू की स्थापना किस राज्य में हुई है?
हुँ, हुँ।
अच्छा।
और यह करंट का करंट का एक क्वेश्चन था और करंट का एक क्वेश्चन था मल, मले, मलेशिया क्रिकेट एसोसिएशन एसोसिएशन ने किसे अपना आइकॉन चुना है? तो ये भी करंट का क्वेश्चन और करंट का दो तीन क्वेश्चन मिले हमें।
अच्छा।
अच्छा, अच्छा।
हाँ।
अच्छा टाइमिंग उसका अगर देखा जाए तो कहाँ से मतलब अ, लोग जो है अपना प्रिपेयर करें करंट अफेयर के लिए, छः, अ, पिछले छः महीने की या फिर पिछले वन ईयर की, कहाँ तक जो है वो पढ़ना चाहिए अगर जो देखा जाए?
पिछले मतलब बहुत खास डीपली नहीं फिर भी पिछले दो तीन महीने या हाँ छः
छः महीने तक पढ़ ले तो
6 महीने
महीने हाँ छः
इनफ हो जाएगा, है ना?
तक पढ़ लें मतलब जी, जी।
महीने तो इनफ हो जाएँगे करंट।
छः महीने तक अगर जो पढ़ लेता है तो इनफ हो जाएगा, I think हमें लगता है
ओके
जी, जी।
करंट अफेयर।
ओके।
तो अब जो है हम लोग बात कर लेते हैं कि जो टेक वाले हैं, क्योंकि आप लोग का ट्रेड फिटर ही है, है ना?
जी जी fitter trade से।
तो यहाँ से हम लोग देखते हैं कि फिटर में टॉपिक वाइज हम लोग देख लेते हैं कि किस किस टॉपिक से जो है लगभग कहाँ से कहाँ से क्वेश्चन बन रहे थे। और एक चीज़ ये हम लोग को जानना जरूरी है कि जो निमी है, मतलब जो स्किल भारत है, क्या वहाँ से क्वेश्चन आ रहे हैं या फिर नहीं आ रहे हैं, क्या लगता है आप लोग को?
जी इस निमी के मामले में हम बोलेंगे तो निमी के इर्द गिर्द ही क्वेश्चन थे लेकिन लैंग्वेज थोड़ा चेंज या फिर यूँ समझ लें तो मिलता जुलता हाँ
अच्छा। मिलता जुलता क्वेश्चन था आप लोग को,
मिलता-जुलता क्वेश्चन है।
मिलता जुलता है निमी हाँ निमी से मिलता जुलता क्वेश्चन थे
है ना, कि जो है
हाँ, हाँ।
जैसे कि फ़ाइल के आगे के भाग को एक बटा एक बटे तीन भाग को टेपर क्यों किया जाता है?
हम्म।
हुँ, हुँ।
माइक्रोमीटर का लिस्ट काउंट क्या है?
अच्छा।
माइक्रोमीटर में रैचेट स्टॉप
अगर याद हो तो बच्चों को आंसर भी बताते जाइए कि मान लीजिए उनको भूल ना पाएँ।
जैसे माइक्रोमीटर का least count zero point zero one M M इसके
01 होता है मैम।
बिल्कुल ठीक है।
बाद one year one year height gate से एक क्वेश्चन था उसमें।
हुँ, क्या पूछा था?
अब क्वेश्चन खास कुछ याद नहीं है।
अच्छा, अच्छा, ओके, ओके, जी।
इसके बाद वन ईयर वेबर प्रोट्रैक्टर का क्वेश्चन था कि इसका प्रयोग कहाँ करते हैं जैसे कोण मापने मापने के लिए करते हैं।
हुँ, हुँ।
अच्छा, कौन मापते हैं?
हुँ, हुँ।
हाँ कोण मापने के लिए करते हैं। इसके बाद और क्वेश्चन थे उसके हाँ, किस फ़ाइल पे सिंगल कट कर मतलब ए, एक कट एक कट वाली फ़ाइल को क्या कहते हैं?
अच्छा, अच्छा, सिंगल कट।
उसमें ऑप्शन है डबल कट सेकंड कट और तो उसमें सिंग, सिंगल कट का वो आंसर सही था।
अच्छा।
हुँ, हुँ।
और इसके बाद देखने के लिए प्रिसीजन इंस्ट्रूमेंट से तीन चार क्वेश्चन को मिल गए और फ़ाइल से सीजल से क्वेश्चन थे कि अगर सीजल के निकासी कोण को ज़्यादा अगर निकासी कोण
हुँ, हुँ।
ठीक है।
क्लियरेंस कोण से अगर ज़्यादा है तो क्या होगा?
हाँ, हाँ, हाँ। अच्छा, अच्छा। अच्छा, अच्छा।
कम है तो क्या होगा? मतलब एक मतलब नहीं हमारे हमारे पेपर में लगभग तीनों क्वेश्चन मिल गए हैं हमें।
हाँ, पूछ सकता है आपकी ज़्यादा होगा तो
तीन क्वेश्चन मिले हैं तीनों कोड से इर्द गिर्द घूम के मिले हैं।
अच्छा, अच्छा, अच्छा।
अच्छा।
हुँ, हुँ, हुँ।
और दूसरा क्वेश्चन था हाँ वेल्डिंग से क्वेश्चन था वो ऑक्सीजन सिलेंडर का रंग कैसा होता है वेल्डिंग का भी था।
वेल्डिंग से भी आया था क्वेश्चन, ऑक्सीजन सिलेंडर का। हाँ, हाँ।
हम्म।
इसके बाद
गियर वगैरह से कोई क्वेश्चन
गियर
गियर
है ना?
बेयरिंग हो गया।
गियर से था, बेयरिंग से था, बेयरिंग का
गियर को कैसे दर्शाते हैं?
अच्छा।
दोनों क्वेश्चन पूछ लिया था, थ्रस्ट लोड और मतलब थ्रस्ट बेयरिंग
हम्म
हम्म।
मतलब, और एक वो पूछा था कि टेपर रोलर बेयरिंग के बारे में पूछा था,
और रेडियल लोड।
अच्छा।
हम्म
और एक उससे लुब्रिकेंट से था कि आ, मतलब सेमी कंडक्टर कौन होता है, सेमी मतलब
अच्छा अच्छा अच्छा।
अच्छा अच्छा।
आ,
और ये आप लोग बताइए टूल्स कोई अगर जो पूछा हो तो टूल्स मतलब जो टूल्स होते हैं है ना?
टूल्स डायग्राम के हिसाब से कोई पूछा
नहीं डायग्राम का एक भी क्वेश्चन हम लोगों को नहीं मिला है।
अच्छा अच्छा अच्छा।
अच्छा गेज वगैरह हो गया लेथ मशीन हो गया ऐ, ऐसा कोई क्वेश्चन?
और हाँ गेज पूछा था, लेथ लेथ से क्वेश्चन तो नहीं मिला है, लेथ का क्वेश्चन नहीं मिला है।
अच्छा।
अच्छा।
ग्राइंडिंग ग्राइंडिंग।
लेथ का एक ग्लैंडिंग का एक क्वेश्चन मिला था कि मतलब उसके बॉन्ड को क्या कहते हैं, मतलब किस किसमें रखते हैं, ग्रेड, ग्रेन, एब्रेसिव, या
बॉन्ड की मात्रा।
अच्छा अच्छा अच्छा।
तो उसका आंसर ग्रेड हो गया है।
अच्छा।
इसके बाद और फिर लेथ लेथ से क्वेश्चन देखने को मिला नहीं है। और जैसे कहा जाए तो ये न्यूमेरिकल जो होता है, जो न्यूमेरिकल के लिए सभी बच्चे कंफ्यूज थे कि मतलब कितने आएंगे कितने नहीं आएंगे, ऐसा कुछ क्वेश्चन देखने को मिला नहीं है।
अच्छा अच्छा।
और समय का अभाव नहीं मिला, नहीं पड़ा।
समय का अभाव नहीं पड़ा समय।
अगर कोई बच्चा ठीक ठाक अगर पढ़ाई में या क्वेश्चन करे तो लगभग वो तीस चालीस मिनट में क्वेश्चन अपना अच्छे से, मतलब समय की कोई
हम्म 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 हम्म, अच्छा अच्छा।
और एक चीज़ ये बताइए आप लोग जैसे न्यूमेरिकल कह रहे हैं कि आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है ये बताइए।
बाउंडेशन नहीं है। नहीं वही तो बता रहे हैं कि न्यूमेरिकल का एक भी प्रश्न नहीं मिला और न एक भी सूत्र का प्रश्न मिला।
अच्छा।
जैसे नहीं कि भी बराबर पाई एन बटा पाई डी एन अपान कटिंग स्पीड, कुछ
हम्म, पाई डी एन हाँ।
अच्छा।
नहीं मिला है।
अच्छा अच्छा।
और बस क्वेश्चन खास तो नहीं थे, कुछ क्वेश्चन ऐसे मतलब थे।
देख के बता दीजिए आपने नोट तो किया
हाँ जैसे हाँ बता दीजिए कोई नहीं।
जै हाँ जैसे लो हाँ ये पिग आयरन किस भट्टी में बनता है, और चू
ही है। अच्छा ब्लास्ट फर्नेस।
ठीक है।
चूना जो होता है, चूना पत्थर और नहीं उसे क्या कहते हैं, चूना
हाँ हाँ।
एल्युमिनियम ऑक्साइड।
हाँ हाँ।
हम्म।
चूना मतलब जो ब्लास्ट फर्नेस में डालते हैं उसका मुख्य कार्य क्या होता है,
अच्छा अच्छा अच्छा।
अच्छा।
स्लैग बनाना होता है उसका मुख्य कार्य।
हम्म हम्म हम्म।
इसके बाद राट आयरन किस भट्टी में बनता है,
हम्म आप लोग
अच्छा अच्छा ये तो सब सब बच्चों को मालूम
इस तरह कुछ क्वेश्चन था।
हम्म क्वेश्चन
होना चाहिए था।
और इस
देखते जाइए आप लोग ध्यान से यहाँ पर बताया जा रहा है। हाँ बोलिए।
और हाँ कृषि उपकरण राट आयरन के क्यों बनाए जाते हैं, यह क्वेश्चन पूछा था।
हम्म हम्म हम्म।
और फिर इसके बाद हाँ एक अग्नि से क्वेश्चन आया था।
अच्छा ए बी सी डी टाइप का।
हाँ तो अग्नि मतलब सेफ्टी से एक क्वेश्चन आ सकता है जहाँ तक उम्मीद है, क्योंकि सेफ्टी हुई।
हम्म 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 हम्म।
और हम लोगों को तो डायग्राम का देखने को एक भी क्वेश्चन नहीं मिला। गेज से आया था, अगर किस किस गेज का गो नाट गो दोनों एक ही साइड रहता है।
अच्छा अच्छा प्रोग्रेस हाँ।
रिंग गेज का भी आया था, रिंग गेज का क्वेश्चन आया था।
हम्म हम्म।
टेपर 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 गेज का मतलब गेज के से भी तीन चार पाँच, हाँ चार पाँच क्वेश्चन मतलब गेज का मिला है, चार पाँच क्वेश्चन बियरिंग का।
मतलब गेज काफी रिवीजन करने लायक है ये चैप्टर। हम्म हम्म
और फिर फाइल से भी मिला दो तीन क्वेश्चन।
हम्म हम्म। ड्राइंग वाइंग से कुछ क्वेश्चन था?
ड्राइंग का एक भी क्वेश्चन नहीं मिला है।
नहीं ड्राइंग। अच्छा वर्कशॉप कैलकुलेशन भी नहीं रहा होगा?
वर्कशॉप कैलकुलेशन से भी क्वेश्चन नहीं था, बस वही मैथ का वही क्वेश्चन था नॉर्मली।
मैथ था हम्म मैथ में जो रहता था।
एक मैथ का क्वेश्चन याद आ गया कि वो दिया था, एक शेर किसी हिरन का पीछा कर रहा है तो हिरन अगर शेर जितने टाइम में सात छलांग लगाता है उतने में हिरन आठ छलांग लगाता है, लेकिन शेर के छः छलांग के बराबर हिरन के सात छलांग है, तो उसका अनुपात निकालना था, गति का अनुपात निकालना था।
हम्म हम्म हम्म।
अच्छा।
हम्म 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 हम्म
हाँ मतलब लगभग अगर कहा जाए एक सिंपल इंटरेस्ट से क्वेश्चन था, मतलब फार्मूले बेस, मतलब नॉर्मल, मतलब अगर कोई बच्चा थोड़ा सा पढ़ा रहेगा तो वो मार देगा उसका।
हम्म हम्म फार्मूले बेस्ड क्वेश्चन थे। हाँ हाँ। हाँ जिनके पास एक दो दिन टाइम है वो सब देख सकते हैं फार्मूले इस तरफ़ के।
हाँ जैसे उस वो क्वेश्चन वो वो क्वेश्चन क्या था कि अगर तीन वर्ष में किसी कोई साधारण ब्याज तीन तीन बटा पाँच हो जाता है तो कितने मतलब कितने परसेंट दर है उसकी, वो दर
सी I S I से क्वेश्चन।
हम्म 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 हम्म।
निकालना था। तो नॉर्मल क्वेश्चन था, कुछ खास क्वेश्चन था थे नहीं, देखने को मिले नहीं हैं।
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा। आपका जैसे कितना लगभग बन रहा होगा, कुछ अनुमान लग रहा होगा कि नाइन्टी या कट ऑफ क्या जा सकती है बच्चे के कट ऑफ
लगभग हाँ अब कटाव जिस हिसाब से अगर कहा जाए, जिस हिसाब से पेपर था, इस हिसाब से अगर सब शिफ्ट के पेपर होते हैं तो नाइन्टी फाइव के प्लस ही कटाव की उम्मीद
हाँ हाँ।
हाँ, कट ऑफ जो है ओवरऑल रहने वाला है,
रखी जा सकती है। क्योंकि इतने इतने लूज पेपर मतलब नॉर्मल कोई बच्चा अगर तैयारी किया हो तो अगर निमी का कोई पीडीएफ वगैरह पढ़ा हो तो बीस पच्चीस क्वेश्चन तो टेक, पच्चीस तीस क्वेश्चन तो हँसते हुए टेक में मार देगा वो।
हम्म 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 हम्म। पढ़ा हो तो उससे हाँ हाँ हाँ।
और थोड़ा सा मेहनत किया रहेगा तो पूरा टेक ले आराम से बैठ जाएगा लेके।
हम्म हम्म।
और नॉन टेक भी कुछ खास है नहीं, बच्चों को, टेक वाले बच्चों को नॉन टेक से डर थी, नॉन टेक भी उतना लूज किया नहीं।
हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म।
अब इस पेपर में तो
बहुत ज़्यादा डीपली नहीं क्वेश्चन,
इंग्लिश भी उतना टफ नहीं है कि हाँ हाँ।
इंग्लिश भी बहुत टफ नहीं है, इंग्लिश में थोड़ा बहुत अगर कोई बच्चा पढ़ लेगा तो अपना।
मतलब बच्चों अगर जिसने हंड्रेड प्लस अगर सही किया है तो उसका सिलेक्शन माना जा
हाँ
सिलेक्शन पक्का हो
सकता
हंड्रेड प्लस
जाएगा।
है।
अगर कोई ठीक ठाक पढ़ने वाला बच्चा है तो अपना आराम से मतलब स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जा सकता है उसे, और इसके बाद तो फिर आगे मेरिट लिस्ट अब वो जो।
हाँ हंड्रेड प्लस किया जा सकता है ऐसे पेपर में। हम्म हम्म। हाँ मतलब पढ़ने वाले बच्चे हंड्रेड प्लस कर सकते हैं जिस तरह से क्वेश्चन आ रहा है।
हाँ जिस तरह से आया था क्वेश्चन, अब अगले वाले शिफ्ट में उम्मीद करता हूँ कि ऐसा आए, इसी के अकॉर्डिंग आए, जिससे आने वाले दोस्तों को भी
हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म। हम्म हम्म।
हाँ बिल्कुल, उनको बेनिफिट मिले, इसीलिए
लाभदायक रहे।
हम्म
जो है यहाँ पर Analysis हमने आपको ग्राउंड लेवल पे तो करवा ही दिया था, बट यहाँ पर ये हमारे काफ़ी जो है साथी हैं जो कि fitter trade से ही बिलोंग करते हैं, तो यहाँ पर अच्छे तरीके से क्वेश्चन वगैरह भी बताया गया और Analysis भी जो है हो गया।
आप
ठीक, हाँ।
हाँ आपको कोई हाँ आप देख लीजिए अगर कोई बताना हो तो।
जैसे कि था हथौड़े का वजन कहाँ दर्शाया जाता है, चीक पे दर्शाया जाता है, ये क्वेश्चन था।
हम्म।
अगर चिपिंग करते समय छेनी का निकासी कोण अनुशंसित कोण से कम हो जाए तो क्या प्रभाव पड़ेगा, ये क्वेश्चन थे।
हाँ, आंसर भी बताते चलिए।
आराम से बोलते जाइए बताते जाइए।
जैसे उसकी आंसर हुई कटिंग एज घुस नहीं सकती छेनी फिसल जाएगी।
हाँ बिल्कुल ठीक है।
हाँ हाँ।
उसके अलावा था लकड़ी का काम करने वाले आरी के दांतों को तेज करने के लिए किस फाइल का प्रयोग किया जाता है, इसका आंसर मिसलॉ फाइल था।
हम्म। ठीक है।
उसके अलावा था ट्राई स्क्वायर की परिशुद्धता क्या होती है, तो zero point zero zero two M M पर एम एम।
पूरा निम्मी के पीडीएफ से ही ये क्वेश्चन है।
हाँ।
जो भी निम्मी के क्वेश्चन थे टू कॉपी अपलोड थे।
हाँ नहीं है क्वेश्चन मैंने भी देखा।
लगभग क्वेश्चन क्वेश्चन ऐसा कहा जाए तो लगभग ठीक ठाक क्वेश्चन थे,
उसके अलावा थे
अच्छा अच्छा।
कोई मतलब खास नहीं थे क्वेश्चन।
हम्म।
निशान दिखाने के लिए किस पंच का प्रयोग किया जाता है, डॉट पंच का प्रयोग किया जाता है।
हाँ ये भी क्वेश्चन था।
हम्म, ठीक है।
उसके अलावा थे किस फाइल के एक दिशा में दांते कटे होते हैं, तो सिंगल कट फाइल थे।
ठीक है, सिंगल कट फाइल।
उसके अलावा थे वर्नियर हाइट गेज का कौन सा मुख्य पार्ट स्लाइड का एक इंटीग्रल पार्ट है, तो जॉ था इसका आंसर।
ठीक है।
उसके अलावा थे बाहरी माइक्रोमीटर के कौन सा भाग मापने के सतह के बीच एक समान दबाव सुनिश्चित करता है, तो रैचेट स्टॉप था इसका आंसर।
हम्म।
फिर थे उसके अलावा पाइप की प्रवाह की दिशा को मोड़ने के लिए किस पाइप का पाइप फिटिंग का प्रयोग करते हैं, तो एल्बो का प्रयोग करते हैं।
पाइप पाइप फिटिंग का एक क्वेश्चन ऐसा मिला कि अगर उसे देखा जाए तो उसमें दिया था कि पाइप फिटिंग का कौन सा पार्ट नहीं है, जिसमें एल्बो है, पाइप फिटिंग से कौन संबंधित नहीं है, एल्बो है, क्रॉस है, एल यूनियन है, और लास्ट में दिया था गियर, जिसे संभवतः सभी लोग मतलब अलग कर दिया था आंसर।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। अच्छा अच्छा। हाँ, सीधे अलग कर दिया था।
देख दो चार ऐसे क्वेश्चन मिले जो मतलब आप प्रश्न न पढ़े फिर भी आंसर मार देंगे, क्योंकि तीन इकट्ठा कंबाइन चौथा अलग कर दिया था।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
ऐसे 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 भी क्वेश्चन थे।
हाँ हाँ, पर फाइट ये है कि यहाँ पर हंड्रेड प्लस सही लाने की होगी। जो, जो अगर सिलेक्शन है, देखिए सिंपल तो सबको लग रहा है, पर अब यहाँ पर देखना है कि हम हंड्रेड प्लस कैसे सही करें, तो इसके लिए आपको रिवीजन करना पड़ेगा, हल्के में पेपर को नहीं लेना पड़ेगा।
हाँ, यहाँ पे हाँ। नहीं गल, ग, यहाँ गलती गलती इस बात की है, मतलब सभी लोग गलती इस बात की करते हैं कि सभी लोग सोचते हैं पेपर हाई है हाई है, हाई के चक्कर में लो की तैयारी नहीं करता कोई।
हम्म हम्म हम्म।
सभी लोग लो को छोड़ के हाई पे पहुँचते रहते हैं, और अगर लो के सा, लो को साथ लेके चला जाए तो अगर आराम से पेपर कोई मतलब सिलेक्शन ले लेगा।
हम्म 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 हम्म। हम्म हम्म
हाँ, बेसिकली चीज़ें जो है आप लोग सब रेडी
बेसिकली चीज़ें, हाँ बेसिकली
हम्म हम्म
कर लेंगे तो इनफ हो जाएगा आपके
चीज़ें पढ़ना बहुत ज़रूरी है।
जी जी।
हम्म।
DRDO एग्जाम के लिए।
इसीलिए मैंने अपने चैनल पर भी काफ़ी रीजनिंग का भी बहुत लो ही कराया था, मतलब जो आपके एग्जाम में आने हैं ऐसे ही कराया था, इसलिए आप उसको एक बार ज़रूर देख लीजिए। और मैंने बहुत सारे शॉर्ट्स दे रखे हैं जो स्पोर्ट्स से है क्वेश्चन आ ही रहे हैं, विटामिन से आ ही रहे हैं, पाँच छः मिनट में मैंने सारा कुछ याद भी कराया था, तो आप उसको भी एक बार देख लें जिनका एग्जाम है। और आप कुछ कहना चाहेंगे?
बस यही सब टाइप के नॉर्मल क्वेश्चन देख ले, हार्ड ज़्यादा नहीं पूछता है।
हम तो कहेंगे कि विटामिन विज्ञान से एक क्वेश्चन ज़रूर पुटअप होगा अगले पेपर में,
हम्म हम्म।
हम्म, बिल्कुल।
और अगर ऐसा ही है तो अभी तो डब्ल्यू टी ओ पूछा, W L O, W H O और अन्य अंतर्राष्ट्रीय संगठन अपना मजबूत कर लें।
सब पूछ सकता है। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और खात आउट आप मतलब कहा जाए देश से बाहर नहीं ले जा रहा है, मतलब यही संगठन ले जा रहा है, अपने देश के भी संगठन।
हम्म हम्म हम्म। श्रीलंका के भी कुछ पूछा था किसी शिफ्ट में?
अ, हमारे शिफ्ट में तो श्रीलंका का कुछ ऐसा क्वेश्चन नहीं था, अ, रहा होगा शायद, हम हमको उसकी
इससे पहले वाले शिफ्ट में था। हाँ हाँ।
श्रीलंका के पीएम पूछा था।
जानकारी नहीं थी।
पीएम अभी
और आज जो है संविधान वगैरह क्वेश्चन नहीं मिले आप लोग को?
नहीं, आज संविधान से एक भी क्वेश्चन नहीं मिले हैं।
हाँ, फिलहाल संविधान के जो हमने कल करवाया था तो वहाँ पर पूछा गया था।
अभी उनको बुला दीजिए, मिथिलेश भाई, मिथिलेश भाई उनका भी है सेकंड शिफ्ट में।
नहीं तो आज जो है कि
कंप्लीट करिए इसको।
अभी अभी रोक दीजिए, अभी रोक दे वीडियो, अभी रोक रोकिए मिथिलेश भाई बात।
आज सम, आज संविधान वगैरह से ऐसे क्वेश्चन मिले नहीं हैं।
I hope कि दोस्तों आप लोग जो है यहाँ पर जो हमने Analysis करवाया अच्छे तरीके से, यहाँ पर सभी दोस्तों ने मिलकर के ये जो Analysis हमने करवाया है, I hope कि आप इसके बारे में अच्छे से समझ गए होंगे। बाकी मैं कोशिश करता, कर, करूँगा कि डेली जो है Analysis आप लोग को प्रोवाइड करूँ ग्राउंड लेवल पर भी, और यहाँ पर इस तरीके से जो भी और कैंडिडेट हमें मिलते हैं तो जो है हम अच्छे तरीके से Analysis करवाएंगे। बाकी यदि आप लोग को पसंद आता है तो आप लोग इसे लाइक भी जरूर करेंगे और शेयर आप लोग जरूर कर दें ताकि लोगों को जो है जिनका और आगे एग्जाम है उन लोग को लेवल का पता चल सके और वो जो है अपना तैयारी अच्छे से कर जो है कर सकें। यहाँ पर मैं एक चीज़ आपको बता देता हूँ कि जो ये निमी का PDF है, मैं उसका लेवल फर्स्ट और लेवल जो सेकंड है दोनों मैं प्रोवाइड कर दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप लोग उसे डाउनलोड कर पाएंगे जो निमी का क्वेश्चन बैंक है, क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन जो है आपको निमी के क्वेश्चन बैंक से मिल रहा है, तो मैं आपको उसको प्रोवाइड कर दूंगा, आप लोग बिल्कुल फ्री में उसे डाउनलोड कर पाएंगे। बाकी ये, अ, मौर्या जी हैं, इनका एक यूट्यूब चैनल है, मैं आपको इनका जो चैनल का लिंक है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप वहां पर भी जा करके कुछ चीज़ों को पढ़ सकते हैं, जैसे स्पोर्ट वगैरह के क्वेश्चन हैं, जीएस वगैरह हैं, इन सभी के क्वेश्चन आपको वहाँ पर भी देखने को मिल जाएगा।
जीएस हुआ, रीजनिंग, मैथ, टेक।
बाकी हाँ ठीक है, बाकी हमारा जो ये डिस्कशन है मैं यहीं पर क्लोज करूँगा। बाकी और मैं आगे कराता रहूँगा, आप लोग सब्सक्राइब जरूर करेंगे चैनल को। बाकी अभी तक के लिए इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।